हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं आप सभी। स्वागत है आप सभी का SSG GURUKUL के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज मैं आपके सामने लेकर आया हूं भूकंप और ज्वालामुखी की एक शानदार सी क्लास। तो SSC GD की इस मनोकामना पूर्ण श्रृंखला में आपका बहुत बहुत स्वागत है। प्यारे दोस्तों, अब तक आपने जो भी टॉपिक देखे हैं बहुत ही शानदार से टॉपिक रहे हैं और आपने जब उनको पढ़ा होगा तो आपको लगा होगा कि सर एकदम अलग ही प्रकार का एक हमें कॉन्फिडेंस आ रहा है इस क्लास को लेने के बाद। तो जब आप इस क्लास को देख करके ना पीवाईक्यू लगा रहे होंगे या आप इस क्लास को जब कंप्लीट रूप से देख लेंगे ना तो आपके अंदर और ज्यादा कॉन्फिडेंस आएगा। आप कहेंगे सर हमने भूकंप और ज्वालामुखी पहले कई बार पढ़े हैं, लेकिन ऐसा जब आपने बताया ना बाकायदा ट्रिक से, मैंने आपके लिए ट्रिक भी बनाई है कि कहाँ के ज्वालामुखी सक्रिय हैं उनकी एक ट्रिक है, कहाँ के ज्वालामुखी प्रसुप्त हैं उनकी एक ट्रिक है, कहाँ के ज्वालामुखी मृत हैं उनकी भी एक ट्रिक है। आज की क्लास में आप बहुत अच्छे से और ट्रिक से सीखने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करेंगे और इसमें मैं आपके जो दो बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक हैं, पहला है भूकंप और दूसरा है ज्वालामुखी, दोनों पर बहुत अच्छे से चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले हम बात करें भूकंप की, तो आपको मालूम है बेटा Earthquake है। अब भूकंप होता क्या है? आपके माइंड में भूकंप के लिए पहली इमेज ये बनती है, सर ये होता क्या है? तो सरल भाषा में और सामान्य भाषा में मैं आपको एक बात बता दूं, भूकंप क्या होता है भाई? भूपर्पटी पर या भूपर्पटी के अचानक दोलन या कंपन को भूकंप कहते हैं। यानी जहां पर मनुष्य रहता है, जहां पर हम और आप लोग रहते हैं, अगर वहां पर किसी प्रकार का कोई कंपन होता है या किसी प्रकार की कोई भी गति होती है या किसी प्रकार का कोई भी वाइब्रेशन टाइप का हो रहा होता है ना, उसी को हम सामान्य भाषा में भूकंप या Earthquake बोलते हैं। अब आप कहेंगे सर ऐसा होता कैसे है? भाई ऐसे कौन से वो निहित कारण हैं जिनके माध्यम से पृथ्वी की जो ऊपरी परतें हैं या पृथ्वी की जो भूपर्पटी है वहां पर हमें वाइब्रेशन सा दिखाई पड़ता है या वहां पर हमें भूकंप की कुछ भूकंप का आभास होता है। तो आप इस बात को ध्यान रखिएगा, इसके कई कारण हो सकते हैं। जैसे मैं पहले कारण की बात करूं कि अगर कभी प्लेटों का बड़ा क्या है, प्लेटों की जो गतियां हैं, प्लेटों की गति के कारण भी कभी-कभी पृथ्वी पर हमें भूकंप देखने को मिलते हैं। सर प्लेटों की गति कैसे? प्लेटें जो है कई प्रकार की गति करती हैं। मान के चलिए कि एक आपने एक सिद्धांत पढ़ा होगा, प्रत्यास्थ पुनश्चलन सिद्धांत। प्रत्यास्थ पुनश्चलन सिद्धांत जो है ये ज्वालामुखी और Earthquake के बारे में बताता है। इसमें कहा गया है कि जब दो प्लेटें एक दूसरे से दूर जा रही होती हैं ना, जब दो प्लेटें एक दूसरे से दूर जा रही होती हैं तो वो इतनी दूर चली जाती हैं कि वो आपस में उनमें जो खिंचाव है ना, खिंचाव के कारण वो प्लेटें टूट जाती हैं। टूटने के कारण जब वो दोबारा से अपनी मूल अवस्था में आती हैं तो उन्हीं मूल अवस्था में आने के कारण ही पृथ्वी के ऊपरी भाग पर हमें विशेष प्रकार का कंपन देखने को मिलता है, है ना। एक पहला कारण ये हो गया। अगर हम पृथ्वी के आंतरिक भाग में कभी भी परमाणु परीक्षण करते हैं ना, कभी भी परमाणु परीक्षण करते हैं तो परमाणु परीक्षण के दौरान भी हमें भूकंप की जो है ना, भूकंप की तरंगें या भूकंप की जो कंपन है वो हमें पृथ्वी की भूपृष्ठ पर देखने को मिलता है। या कभी भी ज्वालामुखी उद्गार हो, है ना, जिस क्षेत्र में ज्वालामुखी उद्गार होता है ना बच्चों, जिस क्षेत्र में ज्वालामुखी का उद्गार होता है तो पृथ्वी के आंतरिक भाग से जो मैग्मा है वो बाहर लावा के रूप में बाहर आ रहा है ना। अब कोस, अब खुद एक इमेजिन करिएगा कि पृथ्वी के आंतरिक भाग में क्या है, आंतरिक भाग में मैग्मा जो फ्लो कर रहा है, जैसे ही उसे पृथ्वी की कोई भी आ, कोमल या बहुत ही कमजोर परत दिखती है, वहां से वो पूरे प्रेशर के साथ उसे तोड़ता है और तोड़ करके बाहर निकलता है। जैसे ही वो अंदर से उसे पूरे दबाव के साथ तोड़ेगा तो तोड़ने पर वो जैसे ही बाहर आएगा तो जिस क्षेत्र पर ज्वालामुखी उद्गार हुआ है ना, उसके आसपास के 10 से 20 किलोमीटर के क्षेत्र में हमें विशेष प्रकार का एक कंपन देखने को मिलता है और इसी प्रक्रिया को हम भूकंप बोलते हैं ना, इसी प्रक्रिया को बच्चों भूकंप बोलते हैं। तो भूकंप का एक कंसेप्ट आपके समझ में आ गया होगा कि आखिर भूकंप होता क्या है। अब हम भूकंप से जुड़ी हुई कुछ ऐसी शब्दावली है, कुछ ऐसी टर्मिनोलॉजी है जिसको आप लोग जान सकते हैं। जैसे आप देख पाओगे कि भूपर्पटी के अचानक दोलन या कंपन को भूकंप कहा जाता है। यानी जो हमारी भूपर्पटी है जिस पर हम और आप लोग रहते हैं, उस पर किसी प्रकार का वाइब्रेशन हो उसे भूकंप बोलते हैं। अब इसमें दो तीन शब्द हैं, जैसे फोकस किसे बोलते हैं, आपसे पूछता है फोकस किसे कहा जाता है, भाई भूकंप मूल किसे बोलते हैं। तो भूकंप मूल वह स्थान होता है बेटा, भूकंप मूल वह स्थान होता है जहां से भूकंप का प्रारंभ हुआ है, यानी वह स्थान जहां से भूकंप प्रारंभ होता है उसे हम भूकंप मूल या फोकस के नाम से जानते हैं। पूछा जाता है आपकी परीक्षा में, याद रखिएगा, इस बात को माइंड में सेट कर लो। भूकंप मूल क्या होता है, वह स्थान जहां से भूकंप का प्रारंभ होता है उसको हम भूकंप मूल बोलते हैं। लिख भी रहा है यहां पर कि पृथ्वी के अंदर जिस स्थान से भूकंप प्रारंभ होता है उसे भूकंप मूल के नाम से जानते हैं। दूसरा है अभिकेंद्र, यानी हम एपिसेंटर किसे बोलते हैं बच्चों। आपसे पूछे कि भूकंप की क्रिया में ही एपिसेंटर किसे कहा जाता है, तो याद रखना कि पृथ्वी के ऊपर यानी भूपर्पटी पर भूकंप की जो तरंगें होती हैं, यानी पृथ्वी की सतह पर वह स्थान जहां पर भूकंपी तरंगें सबसे पहले पहुंचती हैं, यानी वह स्थान, वह स्थान भूपर्पटी पर वह स्थान जहां पर भूकंपी तरंगें सबसे पहले पहुंचती हैं, हम उस स्थान को भूकंप क्या बोलते हैं, उस स्थान को बेटा हम क्या बोलते हैं, अभिकेंद्र या एपिसेंटर बोलते हैं। अधिकेंद्र या एपिसेंटर वह स्थान, एक बार और समझिए, वह स्थान जहां पर भूकंप की जो तरंगें हैं सबसे पहले पहुंचती हैं उसे हम अधिकेंद्र या एपिसेंटर के नाम से जानते हैं। समझ में आपके आ गया होगा। आप कहेंगे सर भूकंप मूल के दौरान, भूकंप की क्रिया के दौरान कौन सी प्रमुख ऊर्जा निकलती है, तो भूकंप के दौरान प्रत्यास्थ या इसे हम इलास्टिक एनर्जी बोलते हैं, प्रत्यास्थ ऊर्जा निकलती है बच्चों, है ना। कौन सी ऊर्जा है, प्रत्यास्थ ऊर्जा। कई बार प्रश्न पूछा गया प्रत्यास्थ ऊर्जा से, ऊर्जा से कि भूकंप के दौरान कौन सी प्रमुख रूप से ऊर्जा निकलती है, तो वो है प्रत्यास्थ ऊर्जा।
यह प्रत्यास्थ ऊर्जा पृथ्वी को हिला देती है ना। जब पृथ्वी के अंदर से तरंगें इतने वेग से निकलती हैं कि ऊपर जहां पर ये अधिकेंद्र होता है, जहां पर ये एपिसेंटर होता है, वहां एक बहुत बड़े लेवल पे कंपन होता है ना, बहुत बड़े लेवल पे कंपन होता है। कभी-कभी तो कंपन इतना ज्यादा होता है कि वहां पर बड़ी-बड़ी बिल्डिंगें हैं, हलचल के कारण वो गिर जाती हैं, या वहां पर कोई नदी है, नहर है, तालाब है, इवन समुद्र भी है, तो उसके पानी में भी हमें विशेष प्रकार के बड़ा क्या है, ज्वार भाटे से टाइप के देखने को मिल जाते हैं, है ना। नदी है तो उसका पानी बहुत, उसका वेग तीव्र हो जाता है। इससे ऐसी ऐसी प्रक्रियाएं भी हमें भूकंप के दौरान देखने को मिल जाती हैं। यह प्रत्यास्थ ऊर्जा पृथ्वी को हिला देती है और यह तरंग के रूप में निकलती है। और जब पृथ्वी के बाहरी भाग पर हमें क्या होता है बेटा, बाहरी भाग पर कुछ प्रमुख रूप से तरंगों का आभास होता है। आपसे पूछता भी है कि भूकंप के दौरान कितने प्रकार की तरंगें हमारे भूपटल पर देखने को मिलती हैं, यानी भूपटल पर कितने प्रकार की तरंगों का आभास होता है। आप कहेंगे सर तीन प्रकार की तरंगें हैं ना, तीन प्रकार की तरंगें हैं जिनका आभास हमें भूपटल पर होता है, यानी भूपर्पटी पर होता है। यहां पर मैं लिख भी रखा है, भूकंप के दौरान तीन प्रकार की तरंगें निकलती हैं, जिनमें नंबर एक है प्राइमरी वेव्स, जिसको हम पी तरंगें बोलते हैं, दूसरी है सेकेंडरी वेव, जिसको हम एस तरंगें बोलते हैं, तीसरी है लैटिट्यूड वेव, जिनको हम एल तरंगों के नाम से जानते हैं। तो ये तीन प्रकार की तरंगें बच्चों, पी एस एल, है ना, याद रखिएगा, तीन प्रकार की तरंगें भूकंप के दौरान निकलती हैं, प्राइमरी, सेकेंडरी और लैटिट्यूड। प्राइमरी, सेकेंडरी, लैटिट्यूड, यानी पहली तरंगें प्राइमरी तरंगें, दूसरी तरंगें सेकेंडरी हैं, तीसरी है धरातली तरंगें हैं, है ना। तीनों के बारे में बहुत अच्छे से समझेंगे, पहले समझिएगा, है ना। जहां भी समझ में नहीं आए, जहां भी आपके समझ में नहीं आए ना, दोबारा से बैक जाना, दोबारा वीडियो देखना। वैसे आपको एक बार में डाउट क्लियर हो जाएंगे, फिर भी आपको लगे हाँ यार एक बार और देख लेना चाहिए तो देख लेना, क्योंकि भूकंप और ज्वालामुखी से बनेगा प्रश्न तो इससे बाहर जाएगा नहीं। अगर हम पी तरंगों की बात करें तो सबसे पहले आप कहेंगे सर ये तरंगें ऐसी हैं जिनकी जो चाल है ना, जिनकी जो वेलोसिटी है वो सबसे कम होती है भाई, सबसे कम चाल इन्हीं की होती है। इनकी चाल 6 किलोमीटर पर सेकंड की होती है, 6 किलोमीटर पर सेकंड की चाल है। यह पृथ्वी पर सबसे पहले पहुंचती है, याद रखिएगा। सॉरी, इनकी जो चाल होती है वो कितनी है, 6 किलोमीटर पर सेकंड होती है। यह पृथ्वी पर सबसे पहले पहुंचती है, जिस कारण इसे प्राथमिक तरंगों के नाम से जानते हैं। पी तरंगों को अनुदैर्ध्य तरंग भी कहा जाता है, ये इंपॉर्टेंट हो गया आपका, है ना। पी तरंगों को अनुदैर्ध्य तरंगें भी कहा जाता है, इसको आप लोग नोट कर लीजिएगा। पी तरंगों को अनुदैर्ध्य तरंगें कहा जाता है, याद रखना, पी तरंगों को अनुदैर्ध्य तरंगें कहा जाता है। ये ठोस, द्रव तथा गैस तीनों में चल सकती हैं। ये ठोस, द्रव और गैस तीनों में चल सकती हैं। याद रखना एक बार, पूछता है भूकंप की क्रिया के दौरान निकलने वाली ऐसी कौन सी तरंग है जो ठोस, द्रव, गैस तीनों माध्यम में चल सकती है? तो आप कौन सी तरंग की बात करेंगे बेटा? पी तरंग की बात करेंगे। यह तीनों में चल सकती है, है ना। ये सबसे कम क्षति पहुंचाती है, याद रखिएगा, ये सबसे कम क्षति पहुंचाती है, हमें इस बात को याद रखना है। दूसरी तरंग कौन सी होती है भाई? दूसरी तरंग है सेकेंडरी वेव्स यानी एस तरंग। एस तरंग की बात करें तो इनकी जो गति होती है ना वो 3.5 किलोमीटर पर सेकंड है ना, 3.5 किलोमीटर पर सेकंड। यानी सबसे पहले कौन सी पहुंचती है? एस तरंगे हैं, वो सॉरी पी तरंगे हैं, उसके बाद है एस तरंगे। पहली है पी तरंगे, दूसरी है एस तरंगे। इनकी चाल कितनी है? 3.5 किलोमीटर पर सेकंड होती है, है ना। पी तरंगों के बाद में ये हमें पृथ्वी पर पहुंचती हैं, पी तरंगों के बाद में ये पृथ्वी पर पहुंचती हैं। इन्हें हम द्वितीयक तरंगों के रूप में जानते हैं और ये अनुप्रस्थ तरंगे हैं। याद रखिएगा, ये कैसी तरंगे हैं? ये अनुप्रस्थ तरंगे हैं। ये कभी भी द्रव माध्यम में नहीं चल पाती हैं, ये तरंगें द्रव में नहीं चल सकती हैं। सुनामी के दौरान यह तरंग यह तरंग उत्पन्न नहीं होती। अगर सुनामी हो, कहीं पर सुनामी आया हुआ है तो इन तरंगों की उत्पत्ति नहीं होती है, है ना। इससे क्षति पी की तुलना में अधिक होती है। यानी जहां पर हम पी की बात करें, प्राइमरी वेव्स की बात करें, तो जो प्राइमरी वेव्स होती हैं वो कम खतरनाक होती हैं, ये ज्यादा खतरनाक है। याद रखिएगा, आपसे सिर्फ यहां से जो प्रश्न पूछता है ना, ये पूछता है कि पी तरंग, एस तरंगों को, को किस अन्य नाम से भी जानते हैं। आपसे यहां प्रश्न बनता है कि एस तरंगों को किस अन्य नाम से भी जानते हैं, तो आप कह सकते हो कि सर एस तरंगों को हम क्या बोलते हैं? अनुप्रस्थ तरंगें भी बोलते हैं। एस तरंगों को अनुप्रस्थ तरंगें भी बोलते हैं। ये द्वितीयक तरंगें हैं, ये पी तरंगों के बाद हमारे धरातल पर पहुंचती हैं। धरातल पर इनका आवास पी तरंगों के बाद होता है। याद रखना भाई, ये द्रव माध्यम में नहीं चल पाती हैं, ये सिर्फ ठोस और गैस में चलती हैं, ये द्रव में इसका संचरण नहीं होता है। हम आगे बात करें तो आगे देखेंगे आपकी है एल तरंगें। एल तरंगों को क्या बोलते हैं हम? लैटिट्यूड वेव बोलते हैं, धरातली तरंगें बोलते हैं। इनकी खोज किसने की है? तो आप कहेंगे सर एच डी लब के द्वारा इनकी खोज की गई है। एच डी लब किसके द्वारा भाई? एच डी लब के द्वारा खोज की गई है आपकी एल तरंगों की। इन तरंगों को धरातली तरंगें बोलते हैं। समझिएगा, इन तरंग, तरंगों को क्या कहा जाता है भाई? इन तरंगों को धरातली तरंगें कहा जाता है। ये अनुप्रस्थ गति करती हैं, याद रखो। सर इनकी गति कितनी है? 1.5 किलोमीटर पर सेकंड की गति है। ये तीनों माध्यम में चल सकती हैं। ये सबसे धीमी गति की हैं। सबसे धीमी गति की होने के कारण ये सबसे खतरनाक हैं। आप देखिएगा कि जब जब ये पृथ्वी पर पहुंचती है ना तो बड़ा भीषण तबाही मचाती हैं। याद रखना, इस इससे क्षति सबसे अधिक होती है।
है ना, एल तरंगों से सर्वाधिक क्षति होती है। यानी जब ये पृथ्वी के भूपटल पर पहुंचती हैं या भूपर्पटी पर पहुंचती हैं तो ये सर्वाधिक क्षति करती हैं, याद रखना। तो भूकंप से जो एल तरंगे हैं वो सबसे हानिकारक और सबसे खतरनाक तरंगे हैं। आपको और प्रश्न पूछता है भाई, जैसे भूकंप के अध्ययन को क्या कहा जाता है, तो सीस्मोलॉजी कहा जाता है भैया ना। भूकंप के अध्ययन को क्या बोलते हैं बच्चों, हम सीस्मोलॉजी बोलते हैं। भूकंप को जिस ग्राफ पर बनाया जाता है उसे सीस्मोग्राफ बोलते हैं ना, उसे क्या बोलते हैं बच्चे लोग, सीस्मोग्राफ। तो भूकंप को जिस ग्राफ पर हम बनाते हैं उसे सीस्मोग्राफ बोलते हैं, ठीक है भाई। इसे मापने के लिए, भूकंप को मापने के लिए रिक्टर स्केल का प्रयोग किया जाता है, रिक्टर स्केल का। पहले एक अन्य पैमाना भी था बेटा जिसको बोलते हैं मर्केली स्केल। तो मर्केली स्केल का प्रयोग भी हम पहले करते थे भूकंप की तीव्रता को मापने के लिए, लेकिन आधुनिक पैमाना कौन सा बच्चे लोग, आधुनिक पैमाना है रिक्टर स्केल। दोनों को याद रखना, चाहे तो आपसे मर्केली स्केल पूछ ले, अगर अगर मान लो मर्केली दे दिया और रिक्टर नहीं दे रखा है तो आप मर्केली लगा के आएंगे, लेकिन आपसे मर्केली और रिक्टर दोनों दे दिए तो आप लोग रिक्टर लगाना, अगर विकल्प में ए और बी दोनों नहीं है तब, है ना, विकल्प में ए और बी दोनों नहीं है तब। तो याद रखना ये आपके भूकंप से मैंने जितने भी प्रश्न बन सकते हैं भूकंप के बारे में समझा दिया है। अब हम बात करते हैं ज्वालामुखी के बारे में, है ना। अब हम बात कर लेते हैं ज्वालामुखी के बारे में। बच्चों याद रखना, ज्वालामुखी जो है एक ऐसी क्रिया है जहां पर पृथ्वी के आंतरिक भाग में जो मैग्मा फ्लो कर रहा होता है ना, पृथ्वी के आंतरिक भाग में जो मैग्मा फ्लो कर रहा होता है वही भूपर्पटी पर ऊपर निकलता है, उसी को हम ज्वालामुखी बोलते हैं। आपको मैंने एक टॉपिक कराया था पृथ्वी की आंतरिक संरचना, और पृथ्वी की आंतरिक संरचना मैंने आपको बताया था कि पृथ्वी की जो सबसे ऊपरी परत है उसको बोलते हैं भूपर्पटी, दूसरी परत को बोलते हैं प्रवार या मेंटल, है ना। और मेंटल में मैंने आपको बताया था कि जो मेंटल वाला भाग है ना भाई, इसी में बहुत से जो पदार्थ हैं वो द्रव अवस्था में फ्लो करते रहते हैं, द्रव अवस्था में घूमते रहते हैं, फ्लो करते रहते हैं। जैसे ही वो भूपर्पटी पर, भूपर्पटी की परत जो है ना, जैसे ही वो भूपर्पटी की परत को कमजोर देखते हैं, वो उस परत को फाड़ कर बाहर निकलते हैं और पृथ्वी के ऊपर हमें दिखाई देते हैं, ठीक है भाई। तो पृथ्वी के ऊपर जब वो आते हैं तो फैल जाते हैं चारों तरफ, और इसी इसी क्रिया को क्या बोलते थे, मैंने आपको बताया था, इसी क्रिया को ज्वालामुखी कहा जाता है, है ना। तो पृथ्वी पर जो ज्वालामुखी है ना, ज्वालामुखी धरातल पर स्थित एक छिद्र होता है और छिद्र के माध्यम से अंदर का जो मैग्मा है ना वो बाहर निकल आता है। आप चित्र में भी देख पा रहे हो, देखो चित्र में देख पा रहे हो ना कि ये पृथ्वी है और पृथ्वी के अंदर से क्या हो रहा है, अंदर से जो लावा है वो बाहर निकल रहा है ना, लावा बाहर निकल गया और आसपास के क्षेत्रों में फैल गया। इसे बोलते हैं कि भाई ये ज्वालामुखी है ना। ये क्या है बच्चे आपका, ये आपका ज्वालामुखी है। याद रखना कि ज्वालामुखी के दौरान कौन-कौन से प्रमुख पदार्थ निकलते हैं। तो सबसे पहली चीज देखोगे आप कि ज्वालामुखी के ज्वालामुखी के दौरान पृथ्वी के अंदर से मैग्मा, राख, जलवाष्प और अन्य गैसें निकलती हैं। याद रखिएगा, ज्वालामुखी के दौरान पृथ्वी के अंदर से क्या मैग्मा, राख, जलवाष्प और अन्य गैसें बाहर निकलती हैं। याद रखना भाई, इस बात को आपको याद रखना है। सबसे ज्यादा क्या निकलता है फिर भाई, ये तो निकलता ही है, सबसे ज्यादा क्या निकलता है? तो सबसे ज्यादा पूछे तो जलवाष्प है ना। ज्वालामुखी क्रिया के दौरान सर्वाधिक मात्रा में जलवाष्प बाहर आता है, जलवाष्प बाहर आता है, हमें इस बात को याद रखना पड़ेगा। ठीक भाई, क्लियर आपको समझ में आया। अब हम बात करते हैं कि हमने क्या किया है भाई, हमने सक्रियता के आधार पर ज्वालामुखी को तीन भागों में बांटा है। जैसे कौन-कौन से प्रमुख ज्वालामुखी हैं भाई, तीन भाग कौन-कौन से हैं? तो सबसे पहले आपका सक्रिय ज्वालामुखी है ना। सक्रिय ज्वालामुखी मतलब क्या होता है? एक्टिव वोल्केनो। सक्रिय का मतलब क्या है? एक्टिव वोल्केनो है। एक्टिव से आप स्वयं जा, आप सो जान पा रहे होगे सर एक्टिव का मतलब तो ये हुआ ना कि वो हर समय उसमें उद्गार होता रह रहा है। एक्टिव का मतलब क्या हुआ? उसमें उद्गार हमेशा होता रहता है, याद रखिएगा भाई। तो सक्रिय ज्वालामुखी वह ज्वालामुखी है जिससे अक्सर उद्गार होता ही रहता है। जैसे आपने किलायु देखा होगा, किलायु जो है ये अमेरिका के हवाईयन द्वीप पर है और संसार का सबसे सक्रिय ज्वालामुखी है। संसार का सबसे सक्रिय कौन सा है? किलायु, जो अमेरिका के हवाई द्वीप पर स्थित है। हमें इस बात को जानना पड़ेगा, परीक्षा के लिहाज से बहुत जरूरी है। आपने देखा उसे भूमध्य सागर का सिसिली है, है ना, है ना, भूमध्य सागर का सिसिली के उत्तर में क्या है? लिपारी द्वीप पर आपका स्ट्राम्बोली है। स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी को भूमध्य सागर का क्या बोलते हैं? प्रकाश स्तंभ। आपने खूब पढ़ा होगा। तो ऐसे ही प्रश्न आपके आते हैं। सक्रिय ज्वालामुखी, बस आप लोग अपने माइंड में ये सेट कर लीजिएगा, ऐसा ज्वालामुखी जिसमें हमेशा उद्गार निकलते रहते हैं, जिसमें हमेशा उद्गार होते रहते हैं, जलवाष्प निकलता रहता है, राख निकलती रहती है, आग जो अंदर वाला जो मैग्मा है, जो मैग्मा है वो बाहर निकलता रहता है। इसे आप क्या बोलेंगे? सक्रिय ज्वालामुखी बोलेंगे। यहां पर दो बातें समझिएगा, मैंने प्रयोग किया मैग्मा और लावा। मैग्मा और लावा में क्या डिफरेंस है? मैग्मा किसे बोलते हैं और लावा किसे बोलते हैं? मैग्मा का मतलब होता है जब पृथ्वी के आंतरिक भाग में, है ना, पृथ्वी के आंतरिक भाग में जो पदार्थ हैं वो द्रव अवस्था में फ्लो करते रहते हैं, तब उनको हम मैग्मा बोलते हैं। और यही पदार्थ जब पृथ्वी के बाहर वाले हिस्से पर आ जाते हैं या पृथ्वी के बाहर फैल जाते हैं, देखो यहां पर फैल जाते हैं, तब इनको बोलते हैं भैया ये क्या है? ये लावा है, है ना? तब ये क्या है? लावा है। और लावा जब बाहर फैल जाता है तो लावा चट्टान या ज्वालामुखी चट्टान का निर्माण करता है, है ना, ज्वालामुखी चट्टान का निर्माण करता है। एक मैं आपको कराऊंगा चट्टान, तो चट्टान में मैं आपको बहुत कायदे से चीजों को बताऊंगा, चिंता मत करिए, ठीक है। तो इतना आप लोग समझ चुके होंगे। अगर हम बात करें आगे, आगे अब देखें आप लोग सर प्रसुप्त ज्वालामुखी क्या होता है, तो प्रसुप्त ज्वालामुखी की आकृति देखकर आप पहचान पा रहे होगे, मेरे पीछे आकृति है, है ना। प्रसुप्त ज्वालामुखी की आकृति, आकृति आप देखिएगा सर ये क्या है, ये इसकी आकृति है। इसको पहचान देखकर आप लोग पहचान पाओगे कि सर प्रसुप्त का मतलब ये होता होगा कि इसमें ये क्या है? ये ऐसा ज्वालामुखी है जिसमें कई वर्षों से उद्गार नहीं हुआ है, कई वर्षों से उद्गार नहीं हुआ है, लेकिन भविष्य में उद्गार होने की संभावना है। इसमें कभी भी उद्गार हो सकता है। हम ये नहीं कहेंगे कि उद्गार होगा नहीं। ऐसा ज्वालामुखी जिसमें कई वर्षों से उद्गार नहीं हुआ है लेकिन भविष्य में उद्गार होने की प्रबल संभावना है, ऐसे ज्वालामुखी को प्रसुप्त ज्वालामुखी के नाम से जानते हैं। एक बार और समझिए, ऐसे ज्वालामुखी जिनमें कई वर्षों से उद्गार नहीं हुआ लेकिन कभी भी उद्गार हो सकता है, कभी भी उद्गार हो सकता है, ऐसे ज्वालामुखी को हम बोलते हैं प्रसुप्त ज्वालामुखी। समझे आप लोग? सर कोई एग्जांपल बताइए। तो संयुक्त राज्य अमेरिका का क्या भाई, Mount Saint Helena, Mount Saint Helens जो है वो एक प्रसुप्त ज्वालामुखी है। आगे मैंने आपके लिए सब बहुत अच्छे से ट्रिक के साथ तैयार किया, चिंता मत करिए, है ना। आगे बात करते हैं। आगे आपका आता है सर कौन सा ज्वालामुखी? मृत ज्वालामुखी, जिसे हम डोरमेंट बोलते हैं, सॉरी मृत ज्वालामुखी आपका है। अब मृत ज्वालामुखी क्या बोल होते हैं आपके, किसे बोलते हैं मृत ज्वालामुखी? तो आप बोलेंगे सर देखिए यहां पर आपने देखा होगा मैंने एक इमेज लगा रखी है मृत ज्वालामुखी कि सर इसमें जो पानी भरा हुआ है, बिल्कुल सही बात है। पानी भरा होने का मतलब क्या है? ऐसा ज्वालामुखी जिसमें कई वर्षों से उद्गार नहीं हुआ है, उसके मुख में जल भर गया है, यानी अब उद्गार होने की संभावना भी नहीं है। जो उसका मुख है जहां से ज्वालामुखी उद्गार होता था, अब इतना पुराना हो गया है ज्वालामुखी उद्गार हुए बिना कि अब उसके मुख में जल भर गया है, झील का निर्माण हो गया है, तो अब भविष्य में उसमें उद्गार होगा ही नहीं। तो मृत ज्वालामुखी को मान सकते हैं कि ऐसे ज्वालामुखी जिनमें काफी वर्षों से उद्गार नहीं हुआ है और भविष्य में भी उद्गार होने की कोई संभावना नहीं, संभावना है ही नहीं, उनके मुहाने में जल भर जाने के कारण झील का निर्माण हो गया है, ऐसे ज्वालामुखी को हम मृत ज्वालामुखी के नाम से जानते हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर आप देखोगे तो आप कहेंगे सर पाकिस्तान का कोह सुल्तान है, ईरान का देवबंद है, म्यांमार का माउंट पोपा है, अफ्रीका का किलिमंजारो है, इक्वाडोर का चिम्बाराजो है। ये सभी किसके उदाहरण हैं? ये सभी आपके मृत ज्वालामुखी के उदाहरण हैं। अब आप बोलो सर हमको तो याद नहीं हुआ, कोई बात नहीं, अब आपको याद होगा, मैं आपको गारंटी देता हूं। जैसे अगर हम एक एक करके बात करें, पहले आप एक आकृति देख पाइए, यहां पर मैं लिख रख, लिख, लिख रखा है आपका कि ये एक्टिव वोल्केनो है, ये डोरमेंट है और ये आपका एक्सिस्ट है। यानी एक तरफ आपका दे रखा है सक्रिय ज्वालामुखी, दूसरा आपका सक्रिय के बाद कौन सा है भाई, प्रसुप्त ज्वालामुखी है, तीसरा आपका मृत ज्वालामुखी है। तीनों को आप लोग आराम से जानिएगा। एक ज्वालामुखी इसमें हमेशा उद्गार होता रहता है, ये है। दूसरा कई वर्षों से उद्गार नहीं हुआ लेकिन नीचे इसमें मैग्मा भरा हुआ है, कभी भी बाहर आ सकता है। तीसरा ज्वालामुखी ये है, मृत है, उद्गार हुआ नहीं है और नीचे भी मैग्मा नहीं है, इसका मतलब उद्गार होगा भी नहीं कभी।
ये आपके क्या हैं? ये आपके ज्वालामुखियों के मैंने आपको तीन टाइप बताए हैं, तीनों टाइपों को आप जान सकते हैं। अब हम ट्रिक से जानते हैं कुछ प्रमुख ज्वालामुखियों को। जैसे आप कहेंगे सर सबसे पहले सक्रिय ज्वालामुखी, सक्रिय ज्वालामुखी याद करने की ट्रिक देखिए भाई। सक्रिय ज्वालामुखी याद करने की ट्रिक क्या है? ट्रिक है मोना से कोई ऐस करे, है ना, मोना से कोई ऐस करे। अब भैया ऐसा मत करना, ट्रिक ले, ट्रिक को तुम पढ़ जाओ और बाद में फिर मोना नाम की कोई लड़की है, आप लोग भी सोच रहे अरे यार सर ने बताया था, ऐसा नहीं है, ये सिर्फ ज्वालामुखी याद करने के लिए है। मोना से कोई ऐस करे, मोना का मतलब मोनालोआ कहां पर है? हवाई द्वीप पर है। से का मतलब सेमेरू इंडोनेशिया में है। को का मतलब कोटापेक्सी इक्वाडोर में है। ई का मतलब इरेबस अंटार्कटिका में है। ए का मतलब माउंट एटना इटली में है। स का मतलब स्ट्राम्बोली इटली में है। याद रखिएगा, मोना से कोई ऐस करे, मोना मोनालोआ, से सेमेरू, को कोटापेक्सी, ई इरेबस, ए एटना, स से स्ट्राम्बोली, ये सभी सक्रिय ज्वालामुखी हैं भाई। ये सभी कैसे हैं बच्चों? ये सभी सक्रिय ज्वालामुखी हैं। याद रखना, एक बार आप पढ़ेंगे, दो बार पढ़ेंगे, तीन बार पढ़ेंगे, याद हो जाएगा। दूसरे पर आते हैं, दूसरा हमारा क्या है? प्रसुप्त ज्वालामुखी से। प्रसुप्त ज्वालामुखी याद करने की ट्रिक क्या है? तो आप कहेंगे सर बम फ्यूज हो गया। बम कैसा? बम फ्यूज हो गया। ब से विसुवियस इटली का है, म से मेयाना फिलीपींस का है, फ्यू से फ्यूजियामा जापान का है। इनको तीनों को याद कर लो भाई, इनसे ही प्रश्न बनता है आपकी परीक्षा में, इनसे ही प्रश्न बना है और आगे भी इन्हीं से बनेगा। ठीक है, चलिए आगे आता है आपका सर शांत या मृत ज्वालामुखी याद करने की ट्रिक बताइए। तो शांत या मृत ज्वालामुखी याद करने की ट्रिक क्या है? पापा देवकी को शांत करो, पापा देवकी को शांत करो। पापा का मतलब माउंट पोपा कहां पर है? म्यांमार में है। देव से देवबंद ईरान में है। की से किलिमंजारो तंजानिया में है। को से कोह सुल्तान ईरान में है। याद रखिएगा, ऐसे आपका परीक्षा में प्रश्न पूछता है। ठीक है, आपसे इसी प्रकार के प्रश्न आपकी परीक्षा में कई बार पूछे गए हैं। आपसे आगे प्रश्न बने तो बहुत बेहतर तरीके से आप लोग क्या कर सकते हो बच्चे लोग, आंसर कर सकते हो, है ना, आंसर कर सकते हो। चलिए अब आगे बात करते हैं, आगे बात करते हैं जैसे भारत के अंदर सर कौन सा है? तो भारत के अंदर सक्रिय ज्वालामुखी की बात करें बच्चे, भारत के अंदर सक्रिय ज्वालामुखी की बात करें तो वैरन द्वीप अंडमान निकोबार में सक्रिय ज्वालामुखी है और नारकोंडम अंडमान निकोबार में एक कैसा है? प्रसुप्त ज्वालामुखी है। बैरन और नारकोंडम दोनों को याद रखना है। बैरन कैसा है? अंडमान निकोबार द्वीप समूह में सक्रिय ज्वालामुखी है, भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी है। नारकोंडम अंडमान में है, ये कैसा है बेटा? प्रसुप्त ज्वालामुखी है। तो ये भारत के हो गए, है ना। भारत से प्रश्न बनेगा, इससे बाहर पूछेगा ही नहीं आपसे, है ना, इससे ज्यादा आपसे पूछता ही नहीं है। अब देखो आपकी परीक्षा में प्रश्न कैसे पूछे गए भाई, इनसे प्रश्न देख लो। आपसे प्रश्न देखो, पहला पूछा गया है कि भारत में स्थित एकमात्र निश्चित रूप से सक्रिय ज्वालामुखी बैरन द्वीप ज्वालामुखी अंडमान निकोबार, निकोबार से लगभग 138 किलोमीटर पूर्व में स्थित है। 138 किलोमीटर पूर्व में कौन सा है, कहां पर है भाई? तो पोर्ट ब्लेयर में है भाई। ये, ये कहां पर हो जाएगा? पोर्ट ब्लेयर में हो जाएगा। अगला देखते हैं, वे ज्वालामुखी जो बहुत लंबे समय से उद्धारित नहीं हुए हैं लेकिन भविष्य में उद्धारित होने का हो, हो सकते हैं, उन्हें क्या कहा जाता है? मैंने आपको क्या बोला था, ऐसे ज्वालामुखी जो बहुत समय से उनमें उद्गार नहीं हुआ है लेकिन भविष्य में उद्गार होने की संभावना है, उनको हम बोलते हैं, ये क्या है भाई साहब? ये प्रसुप्त ज्वालामुखी है, ये आपके प्रसुप्त ज्वालामुखी है। आगे बात करते हैं, ज्वालामुखी से निकलकर पृथ्वी की सतह पर फैलने वाले मैग्मा को क्या कहा जाता है? कमेंट करिए भाई कि ज्वालामुखी से निकलकर पृथ्वी की सतह पर फैलने वाले मैग्मा को क्या बोलते हैं? आप कहेंगे सर इसको हम लावा बोलते हैं। इसको क्या कहा जाता है बच्चे? इसको लावा कहा जाता है। बात समझ में आ गई है। तो ज्वालामुखी और भूकंप से बनने वाला कोई भी प्रश्न ऐसा नहीं होगा जो आपकी परीक्षा में पूछा जाए और आप लोग उसे न कर पाओ, ये मेरा आपसे वादा है, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं बेटा, ये हमारा है SSC GD के लिए, ये हमारा SSC GD के लिए त्रिशूल बैच है, है ना। SSC GD के लिए त्रिशूल बैच है जो कि 3 सितंबर से प्रारंभ हो रहा है, है ना। 3 सितंबर से बच्चों ये प्रारंभ हो रहा है। इसको आप अभी परचेज कर लीजिए, जिससे कि, क्योंकि SSC GD की वैकेंसियां 5 से आ रही हैं, है ना, और अगर आप इसको समय लगाएंगे तो निश्चित तौर पर मानिए कि परीक्षा के लिए आप लेट हो जाएंगे भाई। इसको आप जल्दी ज्वाइन करिए। इसमें हमारे यहाँ 450 घंटे से ज्यादा की लाइव और रिकॉर्डेड आपको क्लास मिलने वाली है, ठीक है। 10 ऑनलाइन मॉक टेस्ट हैं, जितने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस होंगे सभी आपको प्रोवाइड करने वाले हैं। अब आप बोलेंगे सर इसमें हम एक्स्ट्रा क्या मिलेगा, तो समझिएगा भाई, अगर अभी तो ये जो बैच है ना, ये कितने का, 499 का है, 499 का बैच है। लेकिन अगर आप लोग, मेरा कोड है बेटा S G ten, S G ten code का यूज करते हो तो आपको मैक्सिमम 10% का डिस्काउंट भी है भाई, मैक्सिमम 10% का डिस्काउंट भी आपको मिलेगा। तो मुश्किल से कितने का भाई, 450 के आसपास ये आपको बैच मिल जाएगा। बताइए क्या ही बुरा है, है ना, क्या ही बुरा है। तो ये हमारा बैच है, आप लोग इसे परचेज कर सकते हो। आपके मन में विचार रहता, रहता है कि सर हम पीडीएफ कहाँ से मिलेगी, तो इस क्लासेस की पीडीएफ, जितनी भी पीडीएफ है ना, तो बेटा आप लोग क्या करेंगे, हमारे एप्लीकेशन पर जाइए, SSG gurukul एप्लीकेशन पर जाएंगे तो वहां पर फ्री क्लासेस में आपको जैसे जैसे आप फ्री क्लासेस में एंटर करेंगे, एंटर करते ही वहां पर आपको मनोकामना पूर्ण श्रृंखला दिखेगी। जाइएगा, सभी क्लासेस पड़ी हुई हैं, वहीं पर आपको पीडीएफ मिल जाएगा, है ना, वहीं पर आपको पीडीएफ मिल जाएगा। साथ ही साथ हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिएगा, जिससे कोई भी नोटिफिकेशन आता है सबसे पहले आपको प्राप्त हो सके। ठीक है भाई, तो आज के लिए इतना ही। थैंक यू सो मच, मिलता हूं आपसे नेक्स्ट क्लास में। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच।